पुपी के नौईडा में सेक्टर 20 थाना छेतर के सेक्टर 18 में एक इस्पा सेंटर के कर्मचारियों के साथ मारपीट करने एवं उन्हें बंदर बनाने की आरोप में पुलिस ने एक बहुच्चा चित नेता और उसके स्काथी को गिरफ्ता किया है अपर पुलिस उपायुक्त जोन पर्थम आशुक्त उस्त्रिवीदी ने बताया कि सेक्टर 18 में एक इस्पा सेंटर में बीती रात को गाजियाबाद के पवन पांडे तता उसके दोस राजेस तोमर मसाज कराने पहुचे तता उन्होंने वहाँ कर्मचारी राज के साथ मारपीट की एवं उसे बंदग बना लिया उन्होंने बताया कि राज की शिकायत पर पुलिस ने पवन पांडे और राजेस तोमर मों गिरफ्तार किया है उन्होंने बताया कि दोनों आरोपियों को अधरत में पेस किया जाएगा पताया जाता है कि आरोपी पवन पांडे गाजियाबाद के राजनगर एक्स्टेंशन इस्तितिक सोसाइटी में रहता है जहां उसने एक व्यक्ति और उसकी बहन के साथ मारपीट की थी इस मामले में गाजियाबाद में मुकतमाद दर्ज है पताया जा रहा है कि पवन पांडे उसके भाई ने खरन माफियाओं से अपनी जान को खत्रा बता कर सरकरी चुरक छली हुई थी सपसासनकाल में पवन पांडे अपने आपको समाजवादी पार्टी का नीता बताता था जबकि मवजूदा समय में वभाजपा के बड़े बड़े नीताओं के साथ अपने स्तीधे सम्बंद बताती है फिरो रिपोर्ट आउपियन